नमस्कार, आप देख रहे हैं aaj tak digital और मैं हूँ आपके साथ अनूप आकाश वर्मा और मेरे साथ हैं क्राइम तक के डिप्टी एडिटर चिराग गोठी। चिराग, बहुत बहुत स्वागत है आपका। और एक खबर है उत्तर प्रदेश के kanpur से, और kanpur के घाटमपुर में, kanpur में एक इलाका है और वहाँ पर दो गैंगरेप पीड़िताओं ने ब्लैकमेलिंग से परेशान होकर 29 फरवरी को खुदकुशी कर ली। होता यह है कि घर में दो लड़कियाँ अकेली हैं, परिवार काम पर गया हुआ है और कुछ लोग वहाँ पर आते हैं, उनके साथ मारपीट करते हैं, उनके साथ गैंगरेप जैसी घिनौनी वारदात को अंजाम देते हैं, उनके फ़ोटो खींचते हैं, उनका वीडियो बनाते हैं और उनको लगातार ब्लैकमेल करते हैं। जब ये बात परिवार को बताई जाती है तो परिवार, अ, अपना उसको सुध लेता है, लेकिन इतने से भी जब बात नहीं बनती तो वो दोनों लड़कियाँ खुदकुशी, अ, कहिए या उनको बांधकर पेड़ से लटका दिया गया, जो भी है वो जांच का विषय है। अब उसके बाद पीड़ित परिवार, उसके पिता लगातार थाने के चक्कर काटते रहते हैं। उनका ये कहना था कि उन पर दबाव बनाया जा रहा है और उसके बाद उस दबाव से तंग आकर, न्याय न मिलने से तंग आकर उस पिता ने भी अब खुदकुशी कर ली है। क्या खबर है ये चिराग, अ, आपको क्या समझ में आई अब तक?
देखिए, बहुत ही अ, संगीन मामला है और दर्दनाक मामला है। दो लड़कियों के साथ गैंगरेप की घटना हुई थी। इस मामले में अ, दोनों ने खुदकुशी कर ली थी क्योंकि उनको ब्लैकमेल किया जा रहा था, इंसाफ नहीं मिल रहा था और वो डर गई कि उन्होंने शायद कुछ गलत काम कर दिया या ऑब्वियसली ऐसा तो उनको नहीं सोचना चाहिए था, लेकिन उनको ये शर्म थी कि भाई अगर ये पता चल जाएगा तो हमारे फैमिली की हमारी इज्जत जो है वो ख़राब हो जाएगी। शर्म के मारे और तमाम परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए उन्होंने ये कदम उठाया। उसके बाद पुलिस मामले की तफ्तीश कर रही थी। इस मामले में कुछ लोगों को अरेस्ट भी किया था। अब एक और दर्दनाक खबर आई कि उसके फादर ने भी खुदकुशी कर ली। आप सोचिए कि या तो वहाँ न्याय नहीं मिल रहा था, काउं-, काउंसिल नहीं किया जा रहा था फैमिली को ढंग से, आ, पुलिस को ये इत्तला मिली कि उसके फादर ने भी ये कदम उठा लिया है, तो अब जांच की जा रही है। ये पता चला है कि समझौते के लिए दबाव बनाया जा रहा था, तो ये अपने आप में बहुत संगीन इल्ज़ाम है आ, अगर ऐसा है तो, क्योंकि सवाल ये उठता है कि पहले तो दोनों बच्चियों ने जो ये कदम उठाया 14 से 16 साल के बीच में थी, और कुछ लोगों ने गैंगरेप किया और उसके बाद जब वो मजदूरी करते हैं, इसकी फैमिली में जो मेंबर्स हैं वो घुस गए घर में जब वो नहीं थे। इसके बाद इस घटना को अंजाम दिया। और उसके बाद ये एक और सोचिए आप कि, अ, अभी जांच चल रही थी, उ-, 29 फरवरी का ये मामला जब ये खुदकुशी की थी, अभी 7 ही दिन हुए इस पूरे मामले को, लेकिन अब, अ, और चौंकाने वाली घटना ये हो गई कि उसके फादर ने भी कदम उठा लिया, क्योंकि परिवार के लिए ये बहुत ही पीड़ादायक था कि भाई उनकी दोनों बच्चियाँ इस तरह से डेथ हो गई और अब उन्होंने भी कर लिया।
बिल्कुल, निश्चित तौर पर। थोड़ा सा आपको खबर से वाकिफ़ करा दें जो लोग अभी हमारे साथ जुड़ रहे हैं। फरवरी महीने में एक मजदूर परिवार जो kanpur के घाटमपुर थाना क्षेत्र के गांव में मजदूरी करने के लिए आया था और परिवार के लोग किराए का मकान लेकर यहीं पर रहने भी लगे थे। आरोप यह है कि 9 फरवरी को परिवार की दो बेटियां घर में अकेली थीं और बाकी सदस्य मजदूरी के लिए गए हुए थे। तभी दो युवक उनके घर में आ धमके और उन्होंने दोनों लड़कियों को अकेला पाकर उनके साथ पहले तो जम के मारपीट की, फिर दोनों के साथ गैंगरेप किया और उन्होंने इस दौरान वो वीडियो भी, अश्लील वीडियो बनाया और फोटोज़ भी खींचे और बाद में वो लोग यही वीडियो और फोटोज़ दिखाकर उन्हें लगातार ब्लैकमेल करते रहे। आरोप ये है कि उनका शोषण भी करते रहे। अब किशोरियों ने, उन दोनों मासूम बच्चियों ने उस ब्लैकमेलिंग से तंग आकर उनतीस फरवरी को खुदकुशी कर ली और बात जब पुलिस तक पहुंची तो मामले की जांच हुई और फिर पुलिस ने इस गंभीर मामले में ईंट भट्टा मालिक रामरूप और उसके दो सगे रिश्तेदार रज्जू और संजय को इस बाबत गिरफ्तार किया। अब आरोप यह कि किशोरियों के सुसाइड के बाद से ही पीड़ित परिवार पर लगातार समझौता बनाने का दबाव बनाया जा रहा था। अब ये आप समझिए, गैंगरेप जैसा घिनौना कांड और फिर उस पर दबाव है समझौते का, जिसके बाद किशोरियों के पिता ने सिसोलर थाना क्षेत्र में बुधवार को खुदकुशी कर ली और सूचना पर क्षेत्राधिकारी शेष त्रिपाठी ने भी घटनास्थल पर पहुंचकर इस पूरे मामले की जांच की और इस संबंध में थाना प्रभारी सिसोलर ने बताया कि शव का पंचनामा भरकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है, आगे की कार्रवाई की जा रही। फिलहाल किसी तरह की कोई तहरीर नहीं मिली है, अगर तहरीर मिलती है तो कार्रवाई की जाएगी। ये सब कुछ चिराग हो रहा है। न्याय पाने का जो पहला रास्ता होता है एक आम आदमी के लिए कि पहले थाना उसकी बात सुने, लेकिन जब थाना ही समझौते का दबाव बनाने लगे, आ, ये क्या होता है? चूंकि आपका भी इतना लंबा तजुर्बा क्राइम जर्नलिज्म का रहा है, ये समझौते की क्या परिभाषा होती है? कानून में इसकी क्या कहीं कोई जगह है?
देखिए, कोई जगह नहीं है, लेकिन अब चूंकि उनके घर में हादसा हो गया था, दो बच्चियां जो है वो मर गई थी, तो ऑब्वियसली परिवार बहुत शटर्ड होता है ऐसे सिचुएशन में। और वो आप सोचिए कि मुकदमा भी चल रहा है, उसमें अरेस्ट भी हो गए हैं, लेकिन आ, कहीं ना कहीं ये आरोप लगाया जा रहा है कि समझौता, फिर भी समझौता। आप सोचिए कि उस वक्त आदमी इतना टूटा होता है, उसको लगता है कि कोई उसके आ, उसकी बात
नहीं, पुलिस का काम न्याय दिलाना है या समझौता कराना है?
देखिए, नेचुरली ये तो न्याय दिलाना ही है, ये तो समझौता कराना तो कोई वो नहीं है, लेकिन बड़ा विडंबना है कि इस केस में ऐसे आरोप लग रहे हैं कि समझौता करा कराने के लिए दबाव डाला गया। ये बहुत ही मतलब शर्मनाक बात है। राहुल गांधी ने भी इस पर ट्वीट किया है और ये लिखा है कि हाँ, राहुल गांधी ने लिखा है कि यूपी में दो बहनों ने अपने साथ हुए दुष्कर्म के बाद फांसी लगा ली।
प्रियंका गांधी का भी ट्वीट आया है इस पर।
अब न्याय न मिलने और मुकदमा वापस लेने के दबाव पर उनके पिता को भी फांसी लगानी पड़ी। ये इस तरह की बातें राहुल गांधी ने लिखी है। सबसे बड़ी बात है कि अगर ये सच है, क्योंकि देखिए सुसाइड किया है, क्या उनके गम में सुसाइड कर लिया या वाकई कुछ समझौते के लिए दबाव डाला जा रहा था, उनको फ़ोन किया जा रहा था, उनको बुलाया जा रहा था कहीं। और ऐसे में देखिए इस तरह के केसेस में यूजुअली हमने देखा है कि पुलिस काउंसिल भी करती है फैमिली को और कोई ना कोई।
नहीं, अब न्याय कौन मांगेगा? क्योंकि जो सिसोलर थाना के जो प्रभारी हैं वो कह रहे हैं कि पंचनामा भरकर हमने पोस्टमार्टम के लिए बॉडी को तो भेज दिया और आगे की कार्रवाई भी शुरू कर दी है। फिलहाल अभी तक किसी तरह की कोई तहरीर हमें मिली नहीं है, मिलेगी तब आगे की कार्रवाई करेंगे। जब जिसको न्याय चाहिए, जिस जो न्याय के लिए दर दर भटक रहा है, उस पर पहले तो समझौते का दबाव बनाया गया, अब उसने खुद खुदकुशी कर ली। जब न्याय मांगने वाला ही कोई नहीं बचेगा तो न्याय देंगे किसे?
बिल्कुल आपने ठीक कहा। और सबसे बड़ी बात तो ये है ना कि आ, आप सोचिए सीक्वेंस को समझिए, उनतीस तारीख को ये घटना हो रही है, उससे पहले उनके साथ गैंगरेप हो रहा है, उसके बाद वीडियोग्राफी हो रही है, उसके बाद वो थ्रेट कर रहे हैं। तो आप सोचिए उस वक्त पीड़िता की क्या मनोस्थिति रही होगी। और उसके बाद कायदे से पुलिस को जब केस टेक ओवर करती है, जब पूरी इन्वेस्टिगेशन करती है, तो फैमिली को भी काउंसिल करते हैं। कई पुलिस वालों की ड्यूटी लगाई जाती है कि आप परिवार को का सहारा बनिए, ऐसा ना हो कि परिवार टूट जाए या कुछ ऐसा कदम उठा ले, क्योंकि परिवार ऑब्वियसली शैटर्ड है, उनके साथ इतना गलत हो गया। तो मुझे लगता है इस केस में प्रोफेशनलिज्म नहीं अपनाया गया पुलिस की तरफ से, जो कि तभी उसने कदम उठा लिया।
ये कोई समझौता कराने वाला तो केस ही नहीं है।
नहीं, अगर ऐसा आरोप है, देखिए आरोप है ना, क्योंकि पुलिस तो भी आकर,
भाई पुलिस, भाई उस जो पीड़िता, जो दोनों लड़कियां जिन्होंने खुदकुशी कर ली, उनके पिता का तो यही आरोप रहा ना कि मुझ पर समझौते का दबाव बनाया जा रहा है, और फाइनली उसने भी खुदकुशी कर ली।
देखिए फैक्ट ये है कि उन्होंने खुदकुशी कर ली, लेकिन ये समझौते वाली बात तो नेचुरली आ रही है सामने, कई सूत्रों से आ रही है जानकारी, खुद राहुल गांधी ने भी ये ट्वीट किया है। सवाल ये उठता है कि अगर ऐसा हुआ है तो कितनी शर्म की बात है, अभी सोचिए पुलिस के लिए, जिनका काम काउंसिल करना होता है, जो परिवार को समय, मतलब ऐसा नहीं है महिला कांस्टेबल्स नहीं है, महिला पुलिस नहीं है, कई डेडिकेटेड ऑफिसर्स की ड्यूटी लगती है जो परिवार को संभालता है उस वक्त, क्योंकि एक, एक फैक्टर वो भी होता है क्राइम में।
क्या क्या शुरुआत में अगर ये आरोप सही है तो, या इस तरह के आरोप पहले भी लगते रहे हैं पुलिस पर, क्या अपनी छवि को बचाने के लिए आ, पुलिस ऐसा ऐसा ये समझौते के की चाल को आगे आगे लेकर चलती है फिर?
देखिए एक तो ये भी वजह होती है, लेकिन दूसरी कई बार ऐसी वजह होती है कि कुछ और वेस्टेड इंटरेस्ट होते हैं, चाहे ये कहा जाए कि पैसे का लेन देन या ये कहा जाए कि कोई और दबाव।
हम्म, ठीक है।
ये हमने कई केसेस में देखा है जिसमें कई बार समझौता कराने के लिए पुलिस ही इंटरेस्ट लेती है, क्योंकि अगर देखिए केस होगा तो नेचुरली जो पीड़ित पक्ष है उससे फ़ायदा किसको होगा, कौन जेल गया है, पीड़ित जो अभियुक्त गए हैं। तो ऐसे में उन्हीं के परिवार को ये है कि भाई किसी तरह मामला सॉर्ट आउट हो जाए ताकि वो बाहर आने का रास्ता साफ हो जाए।
ठीक है, ठीक है, लेकिन अब न्याय मांगे कौन? जिसकी दो बेटियां थीं, उन्होंने पहले खुदकुशी कर ली, बाद में न्याय की आस में दर दर भटकते उस मजबूर पिता ने भी फाइनली खुदकुशी का रास्ता ही अख्तियार किया, उसे न्याय नहीं मिला और आरोप ये छोड़ गया है कि पुलिस मुझ पर समझौते का दबाव बना रही थी। न्याय कैसे मिलेगा और न्याय पाने का क्या तरीका हो, ये एक बहुत बड़ा प्रश्नवाचक चिन्ह इस खबर से लग गया है। बहुत बहुत शुक्रिया चिराग इस तमाम जानकारी के लिए आपका। यहाँ रुक रहे हैं लेकिन आप कहीं जाइएगा नहीं, बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए aaj tak digital.